इंदौर शहर के देवी अहिलिया विश्विद्याले के ओडिटोरियम में मध्यप्रदेश पुलिस प्रशासन के अधिकारी और इंदौर के अत्रिक्ते पुलिस महन देशक वरुन कपूर ने आज एक के वल्ड रिकॉर्ड बनाया है विश्विद्याले के ऑडीटोरिया में आज एक साथ 1200 पुलिसकर्मियों को वरुण कपूर ने साइबर क्राइम से जड़े अपराधों के बारे में संबोधित किया आज के इस आधुने क्योग में साइबर क्राइम और उससे बढ़ते अपराधों के बारे में पुलिस कर्मी और अधिकारी किस तरह से बचाओ करना चाहिए इसके लिए साइबर सुरक्षा इवं जागुरुकता विशय पर ADG वरुन कपूर ने 1200 पुलिस कर्मियों को एकसा संबोधित किया साइबर एक्सपर्ट माने जाने वाले वरुन कपूर अब तक साड़े चार लाग से ज्यादा इस तरह के संबोधन दे चुके हैं इसी तरह आज का उनका साइबर संबोधन वर्ड रिकॉर्ड बन गया है जो ट्रेनिंग कर रहे हैं उनको हमने सोचा था ट्रेनिंग बैठा के उनको समझाएंगे फिर यह आइडिया है कि उनके हमारे आप तैसी जगह है नहीं चार सो लोग एक साथ बैठ सके इस प्रकार के किसी हॉल में हमको करना था तो यह सोचा कि बागी संस्थाओं में भी ज प्रेक्रितों में हम करते हैं धा प्ली सिन्था के लिए विवागों के लिए मैं इन्हरूं से कर रहा हूं कि इसमें यह मैं बोलताओ आँसी एक चाबी है और वो है आपकी जागरूख था, जितने आप जागरूख होगी, उतने आप सुरक्षित होगे, उसके लिए सबसे अच्छा है कि आप समवाद करें, उन तक संदेश पहुचाएं, लोगों को बताएं इसके जो कॉंसेप्ट्स हैं, तो ये बहुत जरूरी है साइबर सुरक्षा में, क् कोई सुरक्षित नहीं कर सकता, सिर्फ आप खुद कर सकते हैं, जब आप जागरूख होगे, तब आप करोगे, आज तो बारा सबसे उपर एक साथ क्यूंकि इतने सारे संख्या में थे, तो ये एक वेल बुकाव रेकॉर्ड ने भी उसको रेकिनाईज करने की निर्ने लिय कि इतने सारे लोगों को, फुली साथ अधिकारियों को एक साथ बिठाके, क्यों मेरे सेशन में तो आठ-था लोगों को भी कर चुका हूं, बट पुली साथ इतने सारे पहली बार है, तो उसके लिए उन्होंने इसको सर्टिफाइ करने का सोचा है. साइबर सुरक्षा एवं जागरुटा विशय पर हुए संबोधन पर आरे पीटी सी की असिस्टेंट कमांडेंट नीती दंडोतिया ने बताया कि जब किसी के साथ साइबर फ्रॉड या क्राइम होता है तो आम जनता पुलिस के पास आती है लेकिन अगर पुलिस के साथ इस तरह की घटनाए हो तो उनकी जागरुपता के लिए इन अपराधों से कैसा बचा जाए इसके लिए यह संबोधन आज रखा गया आज आरे पीटीसी संस्था प्रमुक आदर्निय एडी जी डॉक्टर बरून कपूर सर द्वारा पुलिस अधिकारियों करमचारियों ट्रेनीज और जितने स्टाफ हैं तो अलग अलग जगों से आरे पीटीसी से फर्स्ट बटालियन पंद्रवी बटालियन डियार पी साइबर अवेरनेस एवं जागुरुपता के लिए हमने यहां पर आमंत्रित किया था एवं सभी ने अपनी सहभागिता दर्श की है सर के द्वारा जो है साइबर कॉप साइकॉप और ब्लैक रिबिन इनिशियेटिव जैसे जो प्रोग्राम चलाया जाते हैं उसके तहत द्वारा आज जो पुलिस अधिकारी कर्मचारी हैं इनको ट्रेनिंग सेशन देने के लिए यहां पर बुलाया गया और इसमें 1200 से अधिक लोग हैं जिसमें हमने वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड टीम को भी आमंत्रित किया है तो वो आज देखेंगे चेक करेंगे यहां प कि जो वास्तविक दुनिया होती है उसके जो क्राइम्स होते हैं वो सब हम हेंडल करते हैं वो पुलिस जो है वह सौल करती है हम आम जनता की मदद करते हैं लेकिन यह ट्रेनिंग इसलिए कि हम ही पुलिस ऑफिसर होके जब इन सब चीजों में साइबर अप्राज जैसे प्राप्त हुई जिससे निश्चीत रूप से हम अनवेर थे और सरकी द्वारा जो ये आज अथक प्रियास किया गया तो आज निश्चीत हम लोग साइबर कॉप्स बनके इस हॉल से निकल रहे हैं अतरिक्त पुलिस महानिदेशक वनुन कपूर के साइबर क्राइम पर शहर के 1200 पुलिस कर्मियों को जो महत्मूर टिप्स दिये गए हैं उससे इन पुलिस कर्मियों को आने वाले समय में साइबर क्राइम को रोकने में मदद मिलेगी